Hey guys, what's up? This is Shubhari from eGages4U और इस वीडियो में दोस्तों जैसे हम सभी को पता है कि अगर बात करें स्मार्टफोन की तो हम लोग बात करते हैं फ्लाक्शिप मोडल्स को लेकर क्योंकि फ्लाक्शिप मोडल्स हरे कमपनी का एक ऐसा हैंसे होता है तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे 5 बेस्ट हैंसेट्स जो के 10,000 रुपीस के अंदर है बेस्ट हैंसेट्स विदिन 10,000 रुपीस जिसका प्राइस दस असार से ज्यादा है नहीं दोस्तों तो विदाट फॉदर एडियू, लेट्स गेट स्टाड़ेड दोस्तों इस लिस्ट में सबसे पहले आता है रेड्मी 4 जो कि आपको पता है दोस्तों की लाँच पो आता है एकदम लेटेस्ट में रेड्मी से और ये प्राइस है 7,000 रुपीस का 2GB RAM वेरियन का 3GB जो RAM वेरियन है वो आपको 9,000 में मिल जाता है हाँ ये 4GB RAM वेरियन में भी आता है जिसका प्राइस 11,000 हो जाता है लेकिन हम लोग बात करते है 3GB RAM 32GB इंटरल मेमरी ये हैंसेट का रेड्मी 4 एक लेटेस्ट हैंसेट से रेड्मी से जहाँ पर आपको क्वालकम स्नैप्राइगन 425 का चिपसेट मिल जाता है 13MP back camera 5MP front camera 4100mAh बैटरी बैटरी लाइट बहुत अच्छा है डिस्प्ले भी अच्छा है रेड्मी 4 का हाँ दोस्तों कैमेरा थोरा ठिक ठाक नहीं है लो लाइट फोटोग्राफी उतना अच्छा होता नहीं है रेड्मी 4 से लेकिन वैसे देखा जाए यह पूरा जो handsets है जितना सारा handsets है 10,000 रुपिस का अंदर में वो सारे में camera तो complaints अब को मिलेगा लेकिन यहाँ पर देखने वाला चीज यह भी है दोस्तों कि ज्यादा आप complaint करने ही पाऊगे क्योंकि यह low range handsets है उसे साब से बहुत अच्छा features भी आता है जैसे fingerprint scanners भी मिल जाता है आपको Redmi 4 में दोस्तों तूसरा जो handsets आता है यह list में वो होता है U Eureka Black हाँ दोस्तों U बहुत ही पहले एक launch किया था यह company है अला कि नया company है लेकिन दोस्तों handsets उतना जम नहीं रहता है यूरेका से लेकिन अब जाके Eureka Black चो latest handset आया है जिसका price अबको मिल जाएगा 8,999 रुपीस के आसपास में यह handset देखने में भी अच्छा है और इसका battery life तो जबरदस्त है दोस्तों हाँ display की मामले में थोड़ा बहुत low में आता है यह HD display मिलता है और display quality उतना अच्छा भी नहीं है लेकिन अगर यह 100 factors को छोड़ते इस बात करें की specifications की तो 5-inch का screen 1.4 GHz octa-core का processor 8 Megapixel, 13 Megapixel का camera 3000 mAh का battery, 4GB RAM variant तो यह सारे offers में आपको Eureka Black बहुत अच्छा deal में भी मिलेगा और अच्छा handset है दोस्तों अगर आप battery life के ही सब से देखोगे तो उसे सब से दोस्तों तीसरा जो handset के बारे में मैं बात करूँगा शायद यह best handset भी हो सकता है दोस्तों यह range में क्यूंकि यह है Lenovo K6 PAR सबसे बड़े unique feature यह है कि अभी तक के लिए जितना list में यह मैं दे रहा हूँ पांचों में से यह एक ही handset है जिसमें nogat update अल्रेड़ी आ चुका है आपको nogat में मिल जाएगा यह handset और हाँ इसका battery कमाल की है दोस्तों डिस्प्ले भी अच्छा है build quality अच्छा है देखने भी बहुत अच्छा है K6 PAR camera ठीक ठाक है दोस्तों बात करें की specifications की तो इसमें 5 इंच का screen octagon का processor 1.4 gigaard clock speed में 13 megapixel 8 megapixel का camera 3 GB RAM 4000 mAh battery यह सारा कुछ मिल जाता है और दोस्तों Lenovo K6 PAR आपको 9999 रुपीस में मिलेगा तो इससे सबसे deal भी अच्छा मिलता है handset के हिसाब से pricing के हिसाब से दोस्तों Ford जो handset आता है वो एक ही handset है जो कि December में launch हुआ था हाला कि यह जो list में तयार कर रहा हूँ यह एकदम नया handset को लेकर है सिर्फ यह Moto G4 जो है वो 2016 के December में launch हुआ था दोस्तों लेकिन handset कमाल की है Moto का खास है तो इसमें है कि इसमें आपको stock android experience मिलता है जो कि कमाल का user experience है display भी बहुत अच्छा है Moto का 3000 mAh बैटरी के साथ आता है बैटरी लाइक पी अच्छा है camera थोड़ा disappointment है लेकिन ठीक थाख चल जाता है broad daylight conditions में बात करें key specifications की तो इसमें आपको 5.5 inch का screen size मिल जाएगा octa-core का processor 1.5 GHz के speed में 13MP 5MP का camera मिलेगा full HD display मिल जाएगा 2GB RAM 3000 mAh बैटरी मिल जाएगा 9999 रुपीस में ये handset आपको मिलेगा दोस्तों पाच्पा जो handset आता है वो है coolpad note 3 हाँ ये वाला handset भी आपको December में launch हुआ था लेकिन दोस्तों इसका camera कमाल की है low range devices में शायद ये handset का camera सबसे अच्छा है हाँ इसका build quality भी अच्छा है लेकिन दोस्तों battery life उतना अच्छा नहीं है design और UI के मामली में भी ठीक थाकी है जबरदस्त है नहीं लेकिन ठीक थाक है की specifications की बात करें तो इसमें आपको 5.5 इंच का screen size मिल जाएगा octa-core का processor 1.3 GHz की clock speed में HD display 13 MP, 5 MP का camera 2500 mAh battery, 3 GB RAM आपको मिलेगा 9,800 रुपीस में ये handset आपको मिल जाएगा दोस्तों तो ये था 5 handsets जो कि 10,000 रुपीस का अंदर में ये इसका pricing है और मेरे हिसाब से best handset है अभी तक के लिए हाँ, ये पांचों को छोड़कर अगर आप दो और handset की बात करें तो आप Nokia 3 भी देख सकते हो, Moto C Plus भी देख सकते हो दोनों ही एकदम latest handset है 10,000 रुपीस का अंदर में ये दोनों का pricing है और क्यूंकि brand value है Nokia की, Moto come stock Android experience ये सारा कुछ मिल जाता है तो उस हिसाब से ठीक ठाक भी है तो बात करें, अगर सातों handsets की तो ये Nokia 3 भी आजाता है दोस्तों ये list में तो होप सो ये वीडियो हिल्फुल रहा आप सभी के लिए जितना हो सब्सक्राइब कीजिए और share कीजिए सभी के साथ क्यूंकि knowledge और information सभी के साथ बढ़ना चाहिए और अगर आप ऐसे ही trending take news जो की चल रहा है इंडिया में daily पाना चाहते हो तो मेरे चैनल में आके subscribe बटन के बगल में इस नोटिफिटिशन का बिल है उसको on करना मत बुलना अगर आपको कोई भी query या comment हो या comment section में भी डाल सकते हो या फिर आप Twitter, Facebook या Google Plus में भी post कर सकते हो आपको सिर्फ यूज करना परेगा hashtag eGadges4you So that will be it guys, bye for now